आपका और एक सेशन में शूर शॉर शॉर्ट टेन माक्स फॉर आपको यह लेक्चर देखने हैं अराउंड 20 मिनिट्स में मैं करूंगा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉंसेट कवर आज मैं करवा रहा हूं वैलुएशन ऑफ सिक्यॉरिटीज में से बॉंड रिफंडिंग जो कही न कहीं स्टुदेंट्स ऑप्शन में चोड़ देते हैं बट इट इस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड मैं आपको करवाने वाला हूं इसको बहुत थी सिंप्लिस्टिक वे में अल्यू आप एसे और बहुत सारे कॉंसेप्स आपके दिमाग में आ सकते हैं कमेंट प्लीज क्लिक अन ब्ले बेल आइकन वेरी इसे बहुत सारे फिनांस रिल्टेंट चैनल पर मिल जाएंगे नीचे कमेंट बॉक्स में मैं पिन कर रहा हूं मेरा तेलिग्राम चैनल जस्ट गो देर और डाउनलोड देर ट्वेंटी मिनिट्स मैं ऐसे बहुत सारे कॉंसेप्स मैं अल्रेडी करवा चुका हूं तो यह प्लेइलिस्ट तुम लोग प्लीज यूज कर लेना विल भी वेरी एलफूल तो अभी चालू कर रहे हैं अपन लोग बॉंड रिफंडिंग तीक है यह नोट्स जैसा मैंने बोला इस सब आपको टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएगा and smoothly you'll be able to manage it तो बॉंड रिफंडिंग का concept होता क्या है तो समझो मैंने मैं एक company हूँ XYZ company जिसने bonds issue किया है और मैंने ये bonds issue किया है 15% rate of interest के हिसाब से जो अभी market में rate चल रहा है आग मैंने ये bond issue किया ऐसे 30 years के लिए अब 5 साल बाद interest rate और market का सिनारियो कुछ ऐसा होता है कि आ साल पहले जो bond issue किये थे 15% वे किये थे आज उन bonds का rate हो गया है 11% तो सीधी सी बात है मेरे को लगया किया रहे यार मैं 4% extra bond का उपर interest क्यों दूँ तो ऐसे situation में I will try to recall the bond और मैं नया bond issue कर दूँगा उन्हीं को issue कर दूँगा कोई problem नहीं नहीं नया bond issue करूँगा 11% के हिसाब से बट जो investor है वो बोलेगा रहे भाई हमको तो 15% मिलना चाहिए था हमको क्यों 11% तो इसके लिए agreement पे पहले से हम लोगो को एक clause डालना पड़ेगा that bond refunding या calling of bond is allowed but अगर वो मैं चाहता हूं मैं ऐसा company यह तो मेरा personal interest हुआ कि जैसे interest rate कम हुआ मैं bond को recall कर दूँगा वो एक clause डालेगा सामने investor that अगर आपको recall करना है तो आपको कुछ call premium pay करना पड़ेगा मतलब अगर 1000 रुपीज का वो bond का redeemable value था आपको मुझे आज 1140 पे करना पड़ेगा जी हां तो 140 रुपीज जो extra आप पे कर रहे है that is called as call premium तो as a company आपको call premium पे करना पड़ रहे है यह आपका cost ह है बट सामने आपका interest 4% per annum save हो रहा है यह आपका saving है बस यही cost-based benefit analysis को के थ्रू अपन लोग पादा चलेंगे कि bond refunding करना चाहिए या नहीं got it guys so आप लोग को एक short में समझ में आ गया concept क्या है अब देखो the coupon or interest changes in regular intervals and अगर अपने को higher से अब lower वाले पे जाना है then what will I do correct I will use the concept of bond refunding जहां पे मैं cost benefit analysis करूंगा अब cost benefit analysis में क्या होता है तो मैं देखूंगा कि मेरे कितने cost extra लग रहे है ये bond refunding की वज़े से so मेरा call premium extra जा रहा है बराबर है ना investor भी शाना है वो बोले है कि ठीक है तुमको interest कम करवाना है हमको call premium दे दू नया issue जो है उससे related flotation cost मेरा extra लग सकता है बट हो सकता है कुछ tax related और cost लग जाए some benefit भी हो सकता है specially savings of interest का कुछ और tax benefit भी हो सकता है बस यह सब को as a chartered अपने को analyze करना है and decision देना अपने client को whether the net benefit is positive और negative and उसी साब से he will accept or reject the project project so अब इसको समझने के लिए अपन लोग लेने वाले है एक ICAI का question वैसे ICAI ने खाली एक ही question दिया है bond refunding के उपर so chances है कि यही आ जाए वैसे यह AI या दुनिया का कोई भी question है मैं आप लोगों को bond refunding का जो format बना के देने वाला हूना उसमें आप कोई भी question मतब मेरे पास तो एकदम high से high level के questions है बट आप बोलेंगे नहीं सर हमको तो खाली module करके जाना है तो यह module का question आप लोगों के लिए अब मैं solve करने वाला ह in the way ICAI wants it with the perfect solution तो अगर आप लोगों के पास optimized है then in that case आप optimized का question number 25 open कर सकते हैं and अगर आप लोगों के पास module है then module का question number 25 open कर सकते हैं दोनों में bond refunding का ही question है फटा फट इसको solve कर लेंगे but obviously you will need a proper way of solving it कैसे इसको solve करना है वो मैंने यहाँ पर बदाया है यह notes आप लोगों को please telegram से ही लेना पड़ेगा या फिर आपको magic book से मिल जाएगा magic book अगर आपके पास है well and good नहीं है मेरा personal suggestion purchase it right away exam के 1.5 days के time पे क्या theory पढ़ना है क्या formulas याद है कि नहीं सारा एक साथ है कि नहीं master sums कौन सा करना है वो सब आपको अगर एक ही book में मिल रहा है I think this is what you are looking for right so please definitely have it if not यह notes आपको telegram पे free of course मिली जाएगा so download it from there immediately अब आजाओ इस ICAI के question के ओपर so ICAI का यह वाला तो आप लोग सब लोग के पास module का question तो सब के पास रहे गई रहेगा so फिर बाद में किसी को भी tension लेनी की जरूरत नहीं है on that note guys we are starting with the concept of bond refunding अब जैसा मैंने यहाँ पे आप लोगों को बोला था कि कुछ cost benefit analysis करते हैं अपन and फिर decide करते हैं whether we have to go ahead with this or not तो चलो आओ let's try and understand with each one of you क्या exactly होने वाला है इस cost benefit analysis में so guys as discussed with you अपन क्या करने वाले है अपन करने वाले है cost benefit analysis तो चलो मैं इसको immediately एक बार copy कर लेता हूँ and here we go so मेरे cost benefit analysis में मेरा पहला चीज है cost क्या आएगा इस cost में और फिर मेरा दूसरा चीज है benefit तो क्या आएगा इस benefit में जो मेरा cost वाला पार्ट है जो मेरा cost वाला पार्ट है उसमें दो तरह के cost होंगे एक होगा cash inflow जो one time है मतलब एक बार मेरा वो cash outflow हुआ cost है ना तो outflow हुआ एक बार ये पुरा का पुरा cash outflow हो जाएगा कैसे होगा क्या होगा वो sum के तुरू सब समझेगा फिलाल खाली मेरे को एक बार ये बना लेने दो पुरा system दूसरा है recurring cash outflow तो अगर मेरा जो old bond है उसको अभी और दस साल बाकी है तो दस साल तक ये cash outflow हो सकते है तो ऐसा क्या होगा बताएंगे सब बताएंगे आपको you don't have to worry at all फिर बात में दूसरा है मेरा benefit cost के सामने दूसरा है मेरा benefit benefit क्या होगा मेरा one time cash inflow कुछ ना कुछ मेरे को एक ऐसा one time cash benefit मिल जाएगा ना बता नहीं सकता और कुछ benefit मेरे को जैसे interest है उसका मेरे को recurring cash inflow का benefit मिलते जाएगा तो आपका जो पूरा का पूरा answer है ना बस यह चार दिवारी के अंदर है that's it जी हाँ आपने कभी सोचा भी नहीं होगा इस easy way में अपन लोग एक bond refunding के question को solve कर सकते है आईए आने वाले 5 मिनिट में we will try to get that done ABC Limited has rupees 300 million 12% bonds outstanding with the 6 years remaining to maturity यह old bond की कहानी चल रही है since interest rates are falling ABC Limited is contemplating of refunding these bonds with a new 300 million issue of 6 year bonds carrying coupon rate of 10% आप लोग ने देखा क्यों मैं refund कर रहा हूं क्योंकि यह 12% से अब ओ रहा है 10% issue cost of the new bond is 6 million and the call premium is 4% 9 million being the unamortized portion of issue cost of old bonds can be written off no sooner the old bonds are called off इसका मतलब समझाऊंगा marginal tax rate दिया है 30% आपको बताना है bond refund करे या नहीं and that frankly speaking is dependent on only one thing and that is cost benefit analysis आईए फटा फट इस cost benefit analysis को करते हैं start सो यह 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 cost benefit analysis तो इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है पता है क्या आपको old bonds का सारा info लिख देना है और फिर साथी में अपने को इधर ही new bonds का भी सारा info लिख देना है so that when we start with this format things are easy अब old bonds के लिए क्या का info दिया है 300 million का यह bonds है so इसका पहले value दिया है कितना 300 million okay उसके बाद उसका interest दिया है sir 12% नए वाले bond का value कितना है 300 million तो यह तो चलो पूरा same to same ही है इसका interest कितना है sir इसका interest है 10% अगर आप लोग ने note किया होगा तो इन्होंने बोला है call premium आपको देना पड़ेगा which is obvious and that is 300 million के उपर 4% which is 12 million इधर का इधर ही calculate हो गया okay उसके बाद में वो लोग ने क्या बोला है 6 years remaining तो अभी time to maturity कितना है 6 years तो यह एक general point है मेरा so इधर मैं लिख देता हूँ time to maturity old हो या new दोनों का 6 years pending है और क्या information दिया है let's see carrying 10% interest done issue cost of the new bond will be 6 million and call premium तो call premium का तो अपन लोग ने लिख लिया इधर जो नया bond है उसका issue cost बोला है 6 million इसका issue cost बोला है 6 million तो यह अपन लोग ने लिख लिया है 6 million then 9 million being the unamortized portion unamortized portion किसका होगा obviously बात है old bond का होगा so unamortized यह कितना बाकी है यह क्या पता है यह पुराने bond का flotation cost जैसे है यह पुराने bond का flotation cost है and that is 9 million उसके बाद last information दियावा है marginal tax rate is 30% marginal tax rate is 30% so यह time to maturity एक common point है तो मैंने सुचा चलो इसको अलग से अपन लोग ले लेते है so 9 time to maturity है मेरा 6 years and दूसरी जो मेरी aspect है वो है दूसरा जो मेरा aspect है वो है tax rate tax rate है मेरा 30% समझ में आ गया आपको यह मैंने एक छोटा सा summary आ पर बना लिया है अब mostly जो भी question आएगा वो ऐसा ही कुछ आएगा अब इसको दीरे दीरे अपन को decode करना है कैसे सबसे पहले क्या बोला है one time cash outflow अपने को identify करना है सो चलो आप देखते है one time cash outflow में क्या आएगा मुझे बहुत clearly दिख रहे हैं दो one time cash outflows बहुत clearly दिख रहे हैं एक मुझे दिख रहा है जो one time cash outflows है उसको मैं yellow में highlight कर रहा हूं एक दिख रहा है call premium can I say call premium तो एक जटके में चले जाएगा जो मेरा old bond वाले है वो बलेगा चलो भाई मेरको immediately मेरा refund का पैसा चाहिए extra premium चाहिए तो वो हो गया 12 million दूसरा इधर मेरको दिख रहा है issue cost जो new bond है ना बेटा उसको issue cost incur होगा 6 million तो जैसे ही आप new bond issue करोगे आपको 6 million देना ही पड़े तो पहला है मेरा related to call premium अब एक basic चीज हमेशा ध्यान रखना अगर आप कोई भी दुनिया में खर्चा कर रहे हो then in that case always उसका आपको tax benefit मिलेगा so 1 minus t so 12 into 1 minus 0.7 equal to 8.4 million net आपके जेब से गया net of tax यह आपके जेब से गया आज का आज ही जैसे ही आपने 12 million debit किया आपको उसका tax benefit मिल गया 30% का 3.6 बचा कितना net आपके जेब से गया 8.4 सबजे second point में इधर आपको फटा फट बता देता हू issue cost अब यह issue cost भी है मेरा कितना sir issue cost है मेरा 6 million अब आपको immediately लगेगा sir यह issue cost के उपर भी तो tax benefit आएगा now let me tell you as per income tax act issue cost का tax benefit is amortized over the period of the bond तो period of the bond कितना है कितना है period of the bond 6 years time to maturity देगा उदर लिगा न 6 years so अगर 6 साल बचा है तो यह issue cost का tax benefit मिलेगा attention मत लेना but over a period of 6 years so इदर अपने लोग लिख लेते हैं कि यह 6 million अभी गया but इसका tax benefit मिलेगा tax benefit over 6 years ठीक है इसका impact आएगा don't worry कहां पर आएगा अगर आप लोग ने note किया होगा तो मैंने इदर एक चीज लिखी है क्या recurring cash inflow so इसका जो tax benefit है यह जो issue cost है उसका जो tax benefit है वो मेरेको as a recurring cash inflow के time पे मैं ले लूँगा कि यह जो मेरा 6 million गया है divide by 6 years मतलब 1 million में हर साल P&L में debit कर सकता हूँ 1 million में हर साल P&L में debit कर सकता हूँ जैसे मैं P&L में 1 million debit करूँगा 30% का tax benefit मिल जाएगा मतलब 1 million into 0.3 तो 0.3 million का मुझे tax benefit आने वाले 6 साल तक मिलेगा which is a part of recurring cash flow आप लोगों को समझ में आई गया होगा मैं क्या बने की कोशिश कर रहा हूँ तभी आएंगे वापस से देख लेंगे तो in short मेरा one time cash outflow आ गया है and that is guys 14.4 million and that is guys 14.4 million I hope clear पहला मेरा जो पड़ाव है वो clear हो गया है done है अब आ जाते हैं अपन लोग किस क्यों कोई भी चीज़ के उपर आ सकते है one time cash inflow के उपर आ जाते हैं या फिर recurring cash inflows है चलो मैं recurring cash inflows ले लेता हूँ I'll tell you why क्योंकि one time cash outflow में एक ये 6 million है जो अब मुझे impact देगा मेरे ये जो tax benefit है न वो मेरे को over a period of 6 years recurring cash inflow के form में मिलने वाला है तो मेरी इच्चा है कि मैं इसको अभी कभी तुम लोग के दिमाग में fresh है तो करवा दूँ आज आज आँ मैं कर लेता हूँ one time cash recurring cash inflow बाकि अपन लोग अलग से भी कर सकते हैं उसमें कोई कोई हर्जा नहीं है तो यह मैं अलग से भी कर सकता हूँ recurring cash inflow में याद रखना यह issue cost वाला point आएगा चाहिए तो अपन इधर अभी का भी लिख लिया तो क्या है यह issue cost वाला point अपन बोल रहा है वह 6 million जो है वो over a period of 6 years P&L में debit होगा और जैसे ही वो debit होगा उसका जो tax rate है इसका जो tax rate है उसक मेरे को benefit मिल जाएगा इधर मेरा six divided by six one into point three point three million मेरे को इधर लिखके मिल जाएगा issue cost और क्या हो रहा है मेरा cash inflow बोलो बोलो tell tell guys कोई बोल सकता है क्या और cash inflow क्या क्या हो रहा है मैं आपको बताता हूँ और एक बहुत important cash inflow जिसकी वजह से मैंने यह decision लिया है and that is interest saving अरे बा interest के उपर मैं save कर रहा हूँ 2% पहले 12% था अब 10% हो गया है तो 2% I am saving on 300 million which is equal to which is equal to six million अब याद रखना जैसे यहाँ पे आपने tax को खर्चा कर रहे हो तो आप tax benefit ले रहे हो तो यहाँ पे अगर आपको कुछ interest मिल रहा है inflow तो उसमें से tax minus b हो जाएगा so आपके पास net बचेगा 4.2 million इसको आप 6 into 1 minus t करके भी कर सकते हो will give you the same answer समझे everybody so this is your recurring cash inflow recurring का मतलब every year यह आपको हर साल यह tax benefit मिलने वाल है हर साल यह interest का saving होगा वरना हर साल 12% जाता अब हर साल 10% ही जाएगा तो हर साल 2% बच रहा है net net मेरा 4.5 million net net मेरा 4.5 million is what I am saving बट अब आपको मैं बता दू इसमें कि यह तो per annum हुआ ठीक है यह जो मेरा recurring cash inflow है 4.5 million का परस्पेक्टिव यह जो 4.5 million का मेरा inflow हुआ है यह तो per annum हुआ है इसको मैं multiply करूंगा present value annuity factor with 7% अब cost of capital 7% हो है ना question में कहीं दियावा नहीं है बट मैं आपको बता दू कि आपका जो new bond है उसका tax उसका interest कितना है interest है 10% tax rate कितना है 30% तो 7% post tax discounting factor आ गया post tax या तो discounting factor directly दिया होगा नहीं दिया है तो ऐसे आप calculate कर सकते है so present value annuity factor for 7% for how many years 6 years will be so 1 divided by 1.07 1 2 3 4 5 6 and gt ये अपने को मिल जाता है 4.767 we will get the final answer 4.5 into 4.767 which is equal to 21.4515a सम्झे गड़े अबरीबाड़ी so यह मेरा और एक important चीज आ गया है recurring cash inflow एक recurring cash inflow हो गया एक one time cash outflow हो गया so इदर tick मारदो भाही जो जो हो गया recurring cash inflow गया अब ले लेते है recurring cash outflow तो चलो यह लेत्स start with recurring cash outflow और पहले हाएं पेहले यहाएं रपताइम cash inflow यहाँ ने सेρωके question को अगर आप लोग घ्यान से देखोगे ना मैंने summary बनाया है question का देखो यह जो call premium वाला था यह हो गया interest का जो savings था वो हो गया यह वाला part हो गया यह वाला हो गया interest का saving हो गया issue cost वाला भी जो tax का benefit मिल रहा है वो भी हो गया अब क्या बचा है मेरा अब बचा है मेरा flotation cost guys आपको मैं बता दू यह जो old bond का flotation cost था ना यह मेरा था 9 million over a period of 6 years मैं इसको amortize करने वाला था अब government बोलता है जब old bonds ही नहीं रहा तो इसको आप over a period of 6 years क्यों करोगे इसको आप on the spot इसका tax benefit ले लो भाई flotation cost का अभी तुम लोग ने वादा है न issue cost, flotation cost इसका तो over a period of 6 years जो time to maturity है उसमें जाएगा but because now my old bonds are retiring old bonds ही खतम कर रहा हूँ मैं तो वो जो unamortized portion है उसका tax benefit on the spot मैं ले लोंगा and that is what I will write here one time cash flow किसका unamortized issue cost of old bonds of old bonds उसका tax benefit immediate basis पे मिल जाएगा tax benefit on immediate basis समझे क्या तुम लोग logically guys यह 9 million जो मुझे मिलने वाला था hello यह जो मेरा 9 million मेरे को मिलने वाला था यह तो मेरे को कम मिलता आज से कितने सालों बाद मिलता आज का आज ही यह आप लोगों मिल जाएगा इन 2.3 तो यह मिल गया 2.7 million because it is one time तो PVAF करने का ज़र इतनी यह तो on the spot tax सिद्धा मैं PNL में debit कर दूंगा 9 million on the spot tax benefit मिल गया मजे सो मेरा one time cash inflow भी हो गया recurring cash inflow हो गया one time cash outflow हो गया अब क्या बचता है मेरा खाली recurring cash recurring cash outflow अब इसको भी देख लेते हैं यह recurring cash outflow को भी जो connected है मेरे one time cash inflow के साथ अब सुनना ध्यान से मेरा अगर old bond ही होता तो मैं can I say यह 9 million को 9 years में period of अभी time to maturity sorry 6 years बाकी है ना कुछ time to maturity देखो कितना बाकी है बैटा time to maturity बाकी है 6 years 6 year bonds ठीक है 6 years remaining यह देखो इधा दीखा है 6 years remaining तो अगर मेरा 6 years remaining है तो मैं क्या करता 9 divided by 6 1.5 million हर बार debit करता PNL में और उसका tax benefit ले लेता अब वो नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने एक साथ ले लिया है अब वो नहीं मिलेगा तो it kind of becomes my opportunity cost वो हो जाएगा मेरा recurring cash outflow जो otherwise मेरा inflow बन सकता था यह थोड़ा एक tricky लगता है बच्चे लोगों बाकी तो I think आप लोग पूरी तरह से clear हो है ठीक है यह एक last चीज है ध्यान से समझा अगर मेरा one time cash inflow 9 million का मुझे इधर benefit मिला है तो एक benefit जा भी रहे इसी का कुछ tax benefit भी तो मेरे को मिलने वाला थ अब वो नहीं मिलेगा so it is like a cost so मैं भी बोलूंगा बॉस 9 million divided by 6 years जो अभी मेरा बाकी था इसका इसको बोलेंगे अपन लोग loss of tax benefit on old unamortized bonds on old bonds उसका unamortized cost उसका unamortized cost are we understanding guys so 9 divided by 6 जब मैं करता हूं तो यह आ जाता है 1.5 million यह कितना आ जाता है 1.5 million यह tax benefit अब मुझे नहीं मिलेगा यह मेरे लिए एक आइश outflow है बाट रिकरींगे अरी सी मतलब रिकरींग तो ओर पिरेड और यहाप अपर लोग देख लेए प्रेजन वाल्यु एननुटी फैक्टर किता है 4.767 प्रेजन वाल्यु एनुटी एनुटा प्रेजन प्रेजन वाल्यूटी प्रेजन प्रेजन सब्सक्राइब एक चीज ध्यान में रखना अपन लोग बात कर रहे हैं यहां पे यह टैक्स बेनिफिट की तो यह जो वन पॉइंट फाइव मिलियन आया है यह तो अनमोटाइजड अमाउंट है इसका टैक्स बेनिफिट निकालना पड़ेगा ना सो मुल्टिप्लाइब बा 3 विच इस 2.14515 यह नेट फाइदा हुआ है अगर मिलता तो मुझे कुछ बेनिफिट होता अब नहीं मिलेगा तो क्या लॉस हो रहा है उस टैक्स बेनिफिट का कि यह जो मैं 1.5 जैसे ही मैं मेरे PNL अकाउंट में डेबिट करता तो क्या होता 30% का टैक्स बेनिफिट हो जाता क्या हो जाता 30% का टैक्स बेनिफिट हो जाता तो 1.5 इंटू 0.3 तो मेरे को यहां पे 0.45 मिलियन का टैक्स बेनिफिट हो गया मल्टिप्लाइबाइबाइब वही 4.767 रे बबाबा प्रेजेंट वैल्यू अन्वेटी फेक्टर 7% 6 यह देखो कितना आता है यह तो 0.45 इंटू 4.767 इंडिस इस अल्सों इकोल तो 2.145 15 यह लिखो यह लिखो एक इच बात है ना में बेनिफिट क्या लॉस हो गया टैक्स का बट उसका एक साथ बेनिफिट इदर मिल गया तो 2.7 एक साथ बेनिफिट मिल गया बट 2.145 15 जो ओवर आ पिरिएड आफ ताइम विद का फाइदा तो मिलने ही वाला था ऐसा नहीं यह तो मिलने ही वाला था बट अब क्या हुआ एक्सलेरेटेड फाइदा होने की बज़े से मुझे टैक्स में अप्रोक्सिमेटली 0.6 मिलियन का फाइदा हो गया तैस्ट अब अपने पास रिकरिंग इंफ्लो रिकरिंग अब इवालिवेट करते हैं यह देखो मैंने आप लोगों के लिए यह पूरा का पूरा सिस्टम रेडी रखा है चलो अब इवालिवेट करते हैं अब इधर देखो क्या है रिकरिंग कैश आउटफ्लो किता है 2.14515 2.14515 आउटफ्लो है तो माइनस में लिखूंगा रिकरिंग कैश इन फ्लो 21.4515 रिकरिंग कैश इन फ्लो 21.4515 अब करो कैश आउटफ्लो भी अपने पास आचुका है और इस 14.4 मिलियन 14.4 मिलियन अब करो कैलकुरेश 21.4515 प्लस 2.7 माइनस 2.14515 माइनस 14.4 फाइनली आंसर आता है आपके लिए 7.61 मिलियन आओ देखते हैं ICAI के बुक में इसका जवाब क्या है जी हाँ यह यह रहा 7.60 अगर मैं इसको राउंडिंग आफ का तोड़ा वा डिफरेंस है बाकी मेरा भी आए रहा 7.60 तो चलो इसको अपन 6.0 ही रखते हैं as per ICAI and here is my final answer इसी के साथ बॉन प्रिफंडिंग का इकलोता question जो ICAI के मोड्यूल में है आप लोगों के लिए पूरा complete कर दिया है with logics अब इस logic का आप लोगों के पास एक format आ जाए तो आप लोगों को कितना अच्छा लगेगा ना आओ ये रहा ये रहा वो benefit आप लोगों के पास अगर magic book है तो तो one time cash inflow कभी आपको fine करना है तो क्या होगा यहाँ पे सारी चीज़े दिवी है one time cash outflow अगर होगा तो क्या होगा तो देखो एक तो होता है call premium एक होता है new bond flotation cost और एक question है high premium एक साथ देना पड़ेगा new bond flotation cost एक साथ गया मेरा ठीक है बड़ाबर है फिर annual cash inflow तो अभी अगर मैं annual cash inflow की बात करता हूं तो करना इसे मेरा saving of interest हुआ पहले 12 तका था अब 10 तका हो गया tax benefit on flotation cost of new bond यहां पर यह जो flotation cost है ना इसका tax benefit over a period of years मिलेगा वो मैंने इधर लिख लिया फिर मेरा outflow outflow क्या हुआ sorry outflow one time cash outflow क्या हुआ कि तर एंग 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 फिर एक मेरा one time cash inflow क्या हो गया भाई मेरा जो old bond का amortized amount था भाई मेरा जो old bond का amortized amount था ना un-amortized amount old bond का वो एक साथ मुझे उसका benefit मिल गया saving tax on immediate redemption जो भी 9 million बागी था on the spot पूरा का पूरा मेरे को tax benefit उसका मिल जाएगा 9 million जो बागी था पूरा का पूरा उसका tax benefit मिल जाएगा समझे and then अगर मैं जैसे यह 9 million लेता हूँ उसका एक one time उसका एक recurring cash outflow आ जाता है loss of tax benefit जो भी वो 9 million था divide by number of years into tax rate इतना मेरा every year जो मुझे benefit मिलने वाला तब नहीं मिलेगा loss of tax benefit यह सब को मैं जब evaluate करता हूँ तो आज आता है मेरा evaluation of bond refunding and यही साम अभी अपन लोग ने किया इसका नोट्स आप लोगो टेलिग्राम चैनल पर कर दूँगा कैसा लगा आप लोगों को यह प्लीज बताओ बहुत हाई-फाई concept है काफी लोग option में चोड़ देते हैं बट अगर आ गया 8-10 मा के लिए तो क्यू इतना अच्छा अपने को छोड़ने का आप भी बताओ सही बोल रहा हूं ना सो बस यह नोट्स मेरे magic book के नोट्स और आप लोगों के पास आपका यस आप लोगों के पास आप लोगों का module का question और वो सर्फ है ही चालो वाई ताइम फॉर मीडू से आस्ताला विस्ता कैसा लगा session do let me know अभी इधर तक एंट तक देगा है तो प्लीज आप लोग ने like कर दिया होगा subscribe कर लेना bell icon के साथ because lot of finance concepts are coming your way which will make your life very interesting even beyond your curriculum as well hasta la vesta keep smiling thank you so much